नमस्कार, आप सबको पता है कि Bihar में चुनावी संग्राम चरम पर है और प्रधानमंत्री Narendra Modi की अब तक 3 रैलियां हो चुकी हैं। ये 3 रैलियां सासाराम में हुई, गया में हुई और भागलपुर में हुई। इन 3 रैलियों के बाद जो सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है वो LJP को लेकर, Chirag Paswan को लेकर सवाल खड़ा हो रहा है। इन 3 रैलियों के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi के हनुमान क्या बोले हैं? प्रधानमंत्री Narendra Modi के हनुमान खुद को जो बताते हैं यानी Chirag Paswan, उनका क्या मानना है? क्या BJP के तेवर या BJP का बॉडी लैंग्वेज LJP के खिलाफ है? Chirag Paswan क्या सोचते हैं? उन्होंने एक न्यूज चैनल को एक इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू में हर एक राज Chirag Paswan ने खोले हैं। सबसे पहले मैं आपको कुछ लाइन पढ़कर बताता हूं जो एनडीटीवी में अपने इंटरव्यू के दौरान Chirag Paswan ने कही है। बहुत ध्यान से सुनिएगा Chirag Paswan ने क्या कहा है और ये ट्वीट भी किया है Chirag Paswan ने। Chirag Paswan ने कहा कि PM ने जो शब्द इस्तेमाल किए, मेरे पिता की आखिरी सांस तक वो उनके साथ थे। इन शब्दों ने मुझे जज्बाती कर दिया। मैं भी वादा करता हूं कि मैं भी PM Modi और उनके विश्वास के साथ अंतिम सांस तक खड़ा रहूंगा। यानी जैसे हनुमान भगवान राम के साथ खड़े रहे, वैसे प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ खड़े रहेंगे Chirag Paswan के। Chirag Paswan कहते हैं अपने इंटरव्यू में। ट्वीट करके Chirag Paswan ने लिखा है, Narendra Modi Bihar आते हैं और पापा को एक सच्चे साथी के तौर पर श्रद्धांजलि देते हैं। ये कहना कि पापा की आखिरी सांस तक वे साथ थे, मुझे भावुक कर गया। एक बेटे के तौर पर स्वाभाविक है पापा के प्रति प्रधानमंत्री जी का ये स्नेह और सम्मान देखकर अच्छा लगा। प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद। अब आप एक एक शब्द पर गौर करिए। एक सॉफ्ट कॉर्नर है BJP के लिए और BJP से ज्यादा प्रधानमंत्री Narendra Modi के लिए। क्या यह चुनावी दाव है? जानकार बताते हैं कि ये चुनावी दाव नहीं है। यानी आप शुरू से जब देखेंगे तब Chirag Paswan का झुकाव प्रधानमंत्री Narendra Modi की तरफ रहा है, लेकिन सिर्फ इस बात पर खटपट हुई है, इस बात पर दो Chirag Paswan के रास्ते NDA से अलग हो गए कि नीतीश कुमार क्यों चेहरे हैं इस चुनाव में NDA का। इसी सवाल पर या इसी बात पर Chirag Paswan ने खुद को NDA से अलग किया था। खुद को हनुमान भी बता चुके हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi का। Chirag Paswan बार बार नीतीश कुमार पर, अपनी रैलियों में नीतीश कुमार पर हमला करते हैं, नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू पर हमला करते हैं, जेडीयू के मंत्रियों पर हमला करते हैं और सबसे ज्यादा हमला नीतीश कुमार के सात निश्चयों पर करते हैं। आपको पता होगा, आपको अगर याद हो तो मैं बताना चाहूंगा कि Chirag Paswan वही Chirag Paswan है जो तकरीबन 4-5 दिनों पहले ये कह रहे थे कि अगर उन्हें सरकार में, किसी भी सरकार में आने का मौका मिला तो सबसे पहले जांच जिसकी होगी वो है नीतीश कुमार के सात निश्चय। यानी नीतीश कुमार के सात निश्चय, जिसमें उन्होंने कहा था कि बेटियों को हम अगर मैट्रिक पास करती हैं, इंटर पास करती हैं तो उन्हें पुरस्कार दिया जाएगा, साइकिल दी जाएगी। ये भी कहा था नीतीश कुमार ने कि हर घर नल से जल पहुंचाया जाएगा। उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, उद्योग धंधे, कल कारखाने और रोजगार की बात भी कही गई थी नीतीश कुमार की तरफ से, उसमें से एक शराबबंदी भी थी। तो सात निश्चयों की जांच होगी, क्योंकि सात निश्चय, Chirag Paswan शुरू से ये मुद्दा बनाते रहे कि सात निश्चयों में बहुत बड़े पैमाने पर घपलेबाजी हुई है, घोटाला हुआ है, नीतीश के मंत्री इसमें इन्वॉल्व हैं और इसकी जांच होनी चाहिए। ये बहुत शुरुआती दौर से Chirag Paswan की मांग रही है। तो Chirag Paswan ने फिर से ये दोहराया कि अगर उन्हें कभी किसी सरकार में आने का मौका मिला Bihar में तो सबसे पहले इन्हीं सात निश्चयों की जांच होगी। लेकिन नीतीश कुमार के प्रति हमलावर होना और प्रधानमंत्री के प्रति सॉफ्ट कॉर्नर दिखाना ये बताता है कि चुनाव के बाद हो सकता है कि चिराग अपने घर वापस लौट जाएं, यानी NDA में वापसी हो जाए उनकी। ऐसा अगर परिणाम उनके फेवर में रहे तो भी या परिणाम उनके खिलाफ रहे तो भी Chirag Paswan ने एक बीच का रास्ता ढूंढ लिया है और वो बीच का रास्ता यही है कि BJP के साथ ही उनको आगे बढ़ना है। खैर, प्रधानमंत्री तो डायरेक्ट कोई फैसला लेंगे नहीं या सीधी उनकी इन्वॉल्वमेंट तो होगी नहीं कि Chirag Paswan की वापसी हो जाए। उन्हें Bihar के रास्ते, यानी Bihar का जो संगठन है BJP का, उसी रास्ते आना होगा, वापसी करनी होगी। तो अब Chirag Paswan इसके लिए रास्ता कैसे बनाते हैं, क्या वो रास्ता दिल्ली से होकर Bihar तक जाएगा या Bihar से होकर दिल्ली तक जाएगा, इसके लिए थोड़ा इंतजार करना होगा और वो इंतजार 10 नवंबर तक का है।